कभी नथा सिंग्जी ने बहुत ही सुन्दर रचनान लिखी है जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया यह जीवन है जिन्दगी है इंसान को उस वक्त समझाती है जब हाथ में वक्त ही नहीं रहता इसलिए कहा गया है जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने का धंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने का धंग आया जब बुझ कई शमा तो मैं फिल में रंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने का धंग आया जीवन खत्म हुआ तो देखिए अगर मुसाफिर घर से उस वक्त निकलेगा जब स्टेशन से गाड़ी निकल जाती है तो क्या होगा वही हमारे साथ हो रहा है कि गाड़ी निकल गई तो घर से चला मुसाफिर गाड़ी निकल गई तो घर से चला मुसाफिर मुसाफिर दर से चला मुसाफिर आखिर वो लोट करके आखिर वो लोट करके वापिस बेरंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया जीवन खत्म हुआ तो इंसान को उस समय समझाया कि क्या करना है जब वो भूड़ा हो चुका है और किसी गाड़ी के पुर्जे में जंग लग जाती है तो वो काम नहीं करती इसलिए बंदे को उस वक्त समझाया जब उसके एक एक पुर्जे में जंग लग गया कभी में कहा है मन की मशीनरी ने उस वक्त चलना सीखा मन की मशीनरी ने उस वक्त चलना सीखा जब बूढे तन के हर एक एक पुरजे में जंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने का डंग आया जीवन खत्म हुआ तो फुर्षत के वक्त भी ना सुमिरन का वक्त निकला उस वक्त वक्त निकला जब वक्त तंग आया फुर्षत के वक्त भी ना सुमिरन का वक्त निकला ना निकला फुर्षत के वक्त भी ना सुमिरन का वक्त निकला उस वक्त वक्त निकला जब वक्त तंग आया जीवन खत्म हुआतो जीने का ढंग आया जीवन खत्म हुआतो बहुत ही सुन्दर रचना है नथा सिंग जी दवारा लिकी गई अंत में क्या कहते हैं? आयू ने नथा सिंग जब हतियार फैंक डाले यमराज फोज लेकर करने को जंग पाया युद्ध आयू ने नथा सिंग जब हतियार फैंक डाले आयू ने नथा सिंग जब हतियार फैंक डाले यम्राज भोज लेकर करने को जंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने को धंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीने को धंग आया जब बुझ गई शमा तो मैं फिल्मे रंग आया जीवन खत्म हुआ तो जीवन खत्म हुआ तो